exercise 3.2 question number 6 में दिया हुआ है हमें इसके अंदर sine angle of 765 अब 765 इतना बड़ा एंगल है तो इसको हमें थोड़ा छोटा बनाना पड़ेगा तभी हम इसकी answer निकाल सकते हैं तो first of all अगर हम इसके अंदर देखें कि हमारको अगर 180 दिया है जो कि होगी पाई की वैल्यू जैसे 1 पाई 2 पाई 3 4 5 6 7 8 8 पाई की वैल्यू होगी 1440 तो जैसे कि हाँ पे हमें 765 दिया हुआ है तो उसका हम closest देखेंगे कि कौन सी पाई की वैल्यू से closest है तो अगर हम इसमें देखें 765 को 720 प्लस 45 तो यहां पे हमेशा एक बाद यार रखनी है कि यहां पे हमेशा हमें always put known values और function जैसे कि हमें sin 45 की value पता होती है जो कि होती है 1 by root 2 तो हमेशा हम यहां पे कुछ ऐसी values लेंगे कि हमें known हो जैसे कि हमें sin 45 की पता भी है तो हम ऐसा लिख सकते हैं sin 720 प्लस 45 या यह भी तो लिख सकते हैं sin of 4 into 180 क्योंकि 180 को 4 से multiply करेंगे या यह बोल सकते हैं pi और यह है 4 pi तो 4 pi बनाने के लिए या 720 बनाने के लिए 4 से 180 को करना पड़े का multiply प्लस 45 और ऐसा भी लिख सकते हैं 2 multiply by 360 जैसा भी करेंगे आंसर हमारा ठीक है एक्दम तो हम ऐसे लिखते हैं तो हम यह यह लिख सकते हैं 4 into 180 प्लस 45 या फिर 4 into pi प्लस 45 तो अगर हम देखे इस graph के अंदर तो हमें बताया कि अगर हम इतना आंगल करते हैं 180 तक तो हम एक प्लस या यह बोल चकते हैंगी अगर हम इतना आंगल रोटेट करता है तो प्लस 45 तो हम यहाँ पर पता भी था कि 4 पाई है हमारे पस तो हमने 4 पै तक कुछ angle add हो रहे हैं, तो अगर हम 4 pi में कुछ angle add करेंगे, तो हम obviously first quadrant में बहुत जाएंगे, जहाँ पर सब trigonometric functions की value होती है positive, तो जैसे कि हमें यहाँ पर दिया हुए sin of 4 pi plus, या 4 into 180 plus 45 तो हम इसको लिख सकते हैं directly sin of 45 positive का, तो भी first quadrant में सब functions की value जैसे की positive होती है, तो हम कुछ इसी तरीके से सारे questions करने वाले 6 to लेके 10 तक, तो यहाँ पर इसकी positive value हो जाएगी, sin of 45 जो की होता है positive में 1 upon root 2 जिसकी हमें values यादी होने चाहिए table चाहिए, अगर हम 7th question देखें, जिसके अंदर हमें रिया हुआ है, cos of minus 1410, तो पहली बात तो negative वाला है, अगर cos के अंदर negative होता है, तो कुछ इस तरीके से लिख सकते हैं, जैसे की हमने negative entities में भी बढ़ा है, अगर cos के अंदर कोई भी angle negative का होता है, जैसे की cos minus theta, तो हम उसको लिख सकते है, minus cos x theta, यह cos नहीं है, cos x दिया हुए जैसे की 1440, इसके सबसे closest है and 1440 में से अगर हम subtract करें, 30 degree angle, जिसकी value हमें known भी होती है तो बन सकता है 1410, तो कुछ इस तरीके से इसको लिख सकते है, minus cos x 1440 minus 30 या फिर यह भी तो लिख सकते है, 1440 को 8 pi क्योंकि 1440 जो 8 pi की value होती है, तो हम यह लिख सकते है, cos x 80 8 pi minus 30 and we know that, अगर 8 pi की value की बात हो रही है, तो अगर हम इतना rotation करें तो हमारा pi complete होगा, अगर हम 180 का rotation करते हैं and अगर 360 का, तो 2 pi वैसे अगर पूरा complete rotation एक बार दुबारा करते हैं, तो हो जाएगा 4 pi and then 5 pi, then 6 pi, then 7 दुबारा से देखते हैं अगर हम इसको, अगर हम आधा rotation complete करें या semi circle complete करें, तो हमार पर pi rotation होगा, तो पूरा rotation complete करें तो 2 pi, वैसे अगर हम full rotation दुबारा से ले तो 4 pi then full rotation दुबारा से 6 pi, then full rotation अगर दुबारा से ले, तो हमार पस बन जाएगा 8 pi and अगर हम 8 pi में से कुछ value subtract करते हैं तो हमारे पास जो है जिसे अगर हम 8 pi के बाद बात करें तो हम कुछ positive x axis के side पर हमारा angle होगा अगर हम उसमें से कुछ subtract करेंगे तो बहुत जाएंगे हम 4th quadrant में जिसमें cos और sec होते है positive बट अगर cos x की बात करें जो की होता है negative उसके अंदर उसकी value होगे हम solve करते है cos x 8 pi minus 30 की तो होगी minus of cos x 30 and minus एक अल्रेडी भार था है जिससे की इसके अंदर तो minus minus हो जाएंगे cancel out तो बचे का हमारे पास positive of cos x 30 जिसकी value होती है 2 question number 8 में दिया हो इसके अंदर tan of 19 pi upon 3 and अगर हम pi की value उसमें बुट कर देते हैं जो कि होते 180 degrees के अंदर तो हमारे पास solve करके आएगा tan of 1140 जो की सबसे near most जिसके pi वाला angle होगा वो होगा 1080 जो की 6 pi की value होते है उसको ऐसा भी लिख सकते हैं 1080 plus 60 जो की बनेगा तो 1140 ही बनेगा या फिर उसको यह भी लिख सकते हैं 1080 को 6 pi plus 60 तो बना हमारे पास tan 6 pi plus 60 तो अगर हम rotation करे 6 pi के जाब से तो first अगर हमने 180 का rotation किया तो pi हो गया अगर second rotation किया तो 2 pi वैसे अगर हम दुबारा एगर complete rotation गया तो 4 pi पे पहुँच जाएंगे हम अगर एक और complete rotation किया तो 6 pi अगर 6 pi में कुछ angle add करते हैं तो हम पहुच जाएंगे first quadrant में जहां पर सारे की सारी values होती है positive की तो first quadrant में जैसे अगर पहुचे तो values होंगी positive की तो हम यह भी लख सकते हैं tan 60 होगा इसका answer positive में और tan 60 की value होती है root 3 कुछ नमर 9 देखते हैं इसके अंदर जिसमें में रिया हो है sin of minus 11 pi upon 3 and pi की value apply करने पे हमारे पास बचेगा sin of minus 660 और हमें बता है sin के अंदर अगर angle negative में रिया हो तो negative आ जाता है भार जिसको हम लिखते है minus sin of 660 and 660 के near most pi की angle की value होती है complete angle की value जो की होती है 720 तो minus sin theta 720 minus 60 अगर हम लिखें तो हो जाएगा 660 ही बनने वाला हो तो तो हम यह लख सकते है 720 minus 60 या 720 जो होता है वो 4 pi की value है तो अगर हम 4 pi rotations complete करें इसके अंदर first second pi and वैसे अगर हम complete 2 pi rotation और कर दे तो 4 pi के बाद हम पहुचेंगे यहाँ पे positive x axis के उपर और उसमें से कुछ angle हम subtract करते हैं तो हम पहुच जाएंगे fourth quadrant में नीचे अगर कुछ add करते हैं तो हम पहुचें उपर first quadrant में बट अगर हम 4 pi से कुछ delete या फिर बोल सकते हैं subtract करते हैं तो हम बहुचेंगे इसमें fourth quadrant में तो fourth quadrant में जैसे fourth quadrant के अंदर जैसा कि हमें बता होता है cos and sec जो होते है positive बागी सारे के सारे trigonometric functions होते है negative तो sign की value होगी इसमें भी negative तो हम इसको लिख सकते है sign of 4 pi minus 60 को बाहर तो एक already minus सल रहा था इसके पास तो हे हो जाएगा minus sign of 60 and sign of 60 की value जैसे की होते है root 3 by 2 and ये वाला minus और minus cancel out हो जाएगा तो हमार पास answer आएगा root 3 upon 2 question number 10 की अगर हम बात करें इसके इंदर तो question number 10 में हमें दिया हुआ इसके इंदर cot minus 15 pi upon 4 and pi की value अगर हम apply करेंगे इसके इंदर जो की vanity होते है तो हमार पास answer बनेगा cot of minus 675 and 675 और पहले बाद तो हमें negative angle है तो negative angle को बाहर लेके आना पड़ेगा cot में जितना भी negative में अंगल होता तो वह हो जाता माइनस cot of theta तो हम इसको लिख सकते हैं माइनस cot 675 और 675 के भी नियर मोश 720 होता तो 720 में अगर हम 45 minus करेंगे तो हो जाएगा 675 और तो या फिर इसको 720 को हम 4 pi भी लिख सकते हैं माइनस cot of 4 pi minus 45 और अगर हम 4 pi rotation करें जैसे कि अगर हम complete rotation करते हैं तो हमारे पास 2 pi complete होता है अगर एक और complete rotation करें तो हो जाएगा 4 pi और 4 pi में से कुछ minus करेंगे तो हम बहुचेंगे 4th quadrant में जहाँ पे cot negative होता है बस cos और से की होते हैं positive के तो cot negative होगा तो हम इसको लिख सकते हैं minus cot of 45 और भारवाला minus अभी भी ऐसा ही और negative से negative होगे cancel out तो हमारे पास बचा answer cot 45 जिसकी value होती है 1